हेलो इप्रिवन गुड बॉर्णिंग विल्कम एक में चरनल जिर सन्वीत निसु और मैं हो निसु तो आज है मेरा कुलकता में पहला दिन मेरा भाई चला गया हुआ है क्योंकि मतलब कल ही चला गया था मेरे कुछ काम आ गया था मेरे महां घड़ पर तो उसको अचारक जाना पर नहीं तो वह सूच किया था कि एक दोदल रुकेगा उसका दोस्त भी आने वाला था मट वह भी नहीं आया तो चली अभी तो सब लोग सोई हुए है तक जारी में जारू कर लेने स्थेस्ट मैं होई गई हूँ और मेरे हस्मेट का जो ऑफिस है तो उठीं में तो पूछ है तो जैनरली वा मदस्पोर में चाय नहीं पीते साम में जो ऑफिसे आ जाते है तो चाय में जारू पोचा मेरे हो गया हुआ है तो अभी मुझे बनाना है ब्रेकफास्ट तो मैं बनांगे अभी तरका दाल तो मैंने तरके दाल को रात कोई भी वो दिया था और अभी कुक तो अभी मैं बनाओंगी चाय क्योंकि धंका मौसम है और इनको चाय पीने का मन कर दिया है नहीं तो ऐसे सुबह में मना ही करते हैं और एक तरफ मैंने चाय रख दिया है बनने को और देखे है हमारे जो कुकर का सिटी है अच्छे से निकल गया है और जो दाल है वो भी अच्छे से गल गया है मैंने पास सीटी लगवाया था उसे मैं अच्छे से गल गया नहीं अगर गला रहता तो एक दू सीटी और लगवा देती क्योंकि यह हलका गला हुआ ही अच्छा लगता है मैंने कुकर में डाल दिया है तेल उसमें डालोंगी जीरा और जब जीरा थोड़ा तरक जाएगा तो इसमें एड कर दोंगी कटा हुआ प्याज और कटी हुई हरी मिर्च यहां पर मैं लाल मिर्च नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरे हस्बन बिल्कुल भी लाल मिर्च नहीं नहीं खाना पसंद करते हैं और प्याज जब तक भूण रहा है मैं यहां पर मसाले की तैयरी कर लेती हूँ तो मसाला के लिए में लिया है लसन अद्रक हरी मीट और दो कस्मीरी लाल मिर्च है क्योंकि मेरे पास लाल मिर्च पाउडर नहीं है कस्मीरी वाला तो मैंने दो मा लाल मिर्च पाउडर को ही पीस लिया है इससे कलर जो है काफी अच्छा आएगा या तीखा नहीं होता है अब सब को मैं भून लोंगी अच्छे से और इसके बाद में इसमें एड कर दूंगी हल्दी थुछा मीट मसाला और जीरा पाउडर उसके बाद मसाला को थुछा सब बूनोंगी मैंने साथ ही में नमक पी एड कर दिया है उसके बाद इसमें मैंने एड कर दिया है दो को अच्छे से में लब पीस के अब मैं लो फ्लेम करके ऐसे छोड़ दूंगी मसाला को भूनने के लिए और मसाला इधर अपना होता रहेगा तब तक मैरा चाय भी हो चुक और देखिए चाय भाई पीके आया है हम लोग तब तक हम लोग मतलब मसाला जो है वह अभी काफी अच्छे से भून चुका है तो मैं इसमें एड कर दूंगी दाल को अब दो तीन मिनुट सब को ऐसे भून लोंगी एंड फिर इसमें डाल दूंगी पानी तो आपको जीतना गिर्वी चाहिए आप उसे हिसाब से पानी डालो फिर मैंने इसमें एड कर दिया था जड़ा मसला और अब इसको धक के पकाऊंगी हमें सीटी नहीं लगवाना है मेरे कुकर में धकन भी था मतलब तो मैंने इसमें बना लिया है अदरवाज आप कडाही में बनाना तो ज्यादा अच्छा बनेगा अब मैं बना ले रोटी तो अब यह रेडी हो चुके हैं आफिस के लिए है तो मैंने जल्दी जल्दी से इनका ब्रेकफास्ट सर्ब कर दिया है और अब यह ब्रेकफास्ट कर लेंगे उसके बाद इनको आफिस पर जाना है और यू अभी भी सोई हुई है यह अभी अपना ब्रेकफास्ट कर रहे है तब तक मैं जल्दी जल्दी से इनका लंच बॉक्स रेडी कर दे रही हूँ और अब अपने जूता वेगरे पैन की फुली रिडियो हो रहे है और में इस पूछ रहते कि रियो अभी नहीं हूठी है तो मैंने बूल दिया कि नहीं अभी भी वह सुई ही है कि आया सुबला नाई है कि एक वह चाली वह भूलाए है वह रही हूग और सबके मैं घल्ड़ना कि टूले नकी कि यह थाई कि आपा टूले मशी बूले टूले मुड़ना है पापा चले के और यह अभी तक सोई हुई है यह वो गूर्निंग बिटा है करो है अभी भी इसको निंदे आ रहा है रियो पापा ड्यूटी पापा कहा गया ड्यूटी चुटू चुटू और अभी यह अपर रियो अपने बुआ के साथ बाहर में चीरिया वगरा को देख रही है और जब तक दोनों साथ में खेल रहे हैं मैं जाकर अपने काम मतलब खत्म करके नहां वाकर फ्रेस हो जाती हूँ डास करो डास करो मां पीने जुटी लियो अपने ग्लास लेओ देख आपने ग्लास पाने पीलो जाओ यह आपकी ग्लास पाने जाए पीली छे आइब खर जुटी कर Cristogs का जए ग्लास कै बहु कर गलास कै मां भुका घुटी के सक्षाः ग्लास का E चर दो कंकर यह जब शीं जने लिने डग्लास काइबंगा कczenia savैछशिस दया करे हो झाल